सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि शेनी ने सौर्ड ओफ समसारा के जानलेवा औरा को सैन करके उसका लाश्ट ट्रायल भी पास कर लिया था और उसके सबी सेंस भी ठीक हो गए थे जिससे अब उसे दिखाई देने लग गया था सबी टीम डीमन हंटिंग पास से होली सीटी की तरब निकल गई थी रास्ते में आउचेन ने सबी को चेंज इडियन के दोरा दिया गया ट्रेजर दिखाया था जिससे उन सबी ने एक्टियट कर लिया था सबी करना बनता है फिर अब हम देखते हैं कि आउचेन सबी को बताता है कि चेंज इडियन ने मुझे ये भी कहा था कि इस दुनिया में 72 डीमन पीलर मुझूद है जिन में से नए डीमन कोट का पुनरजनम होता है और ये डीमन पीलर इतने पावरफुल है कि आज सक इन्हे कोई तोड़ नहीं पाया लिन कहता है कि जब तक डीमन कोट पीलर डिश्टोय नहीं होंगे हम कभी डीमन को हरा नहीं पाएंगे पर आज तक एक भी डीमन पीलर को कोई भी नश्ट नहीं कर पाया वांग कहती है कि ने कोई नश्ट नहीं कर पाया इसका मतलब ये नहीं है कि के से नष्ट करना है हाओ चन के एता है कि तुम ठीक कह रही हो अब से हमें । नष्ट करने का ही अपना गोल बनाना होगा मेरा मानना है कि जब तक हम खुद को इंपरू करते रहेंगे एक एक दिन ऐसा आएगा जब हम इन डीमन पिलर को नश्ट करके 6000 सालों से चल रहे इस युद्वों खत्म कर देंगे और प्रकाश की युग की शुरुआत करेंगे शेनिन कहती है कि प्रकाश के युग प्रकाश की पहली किरण की तरह है लेन को इससे आइडिया आता है कि हम अप कमाल का है हमों सिम्बल बनेंगे जो मानवता में आशा लाएगा बाइकी सभी भी इससे एगरी करते है यानि अब से उनकी टीम का नाम फर्ष्ट गिलीमर ओफ ओव था हाउचेन अब सभी से कहता है कि सोल्ट शेकलेस के उस ट्रेजर की वज़े से हम साथों एक बोंड से ब करेंगे और हमें प्रोटेट करेंगे जिआंग और फ्लेंग पर को असल्ड को लीड करेंगे और नू लिन और चेनिंग को प्रोटेट करेगा और पूरी टीम की मत करने के लिए त्यार रहेगा हान्यू भी उसकी बास से एगरी करता है और बताता है कि अनेक्सपेक्टेट सिच्वेशन में रिस्पॉंट देने के लिए मैंने हीलिंग और सपोर्ट स्किल्स को भी सीखने पर ध्यान देना शुरू कर दिया है ताए कि मैं अपनी टीम की कमजोरी को छिपा सकूँ हाउचेन कहता है कि लीडर काउन ने हम सभी को बताया था कि हिलिंग ही अमारी टीम के एक मातर कमजोरी है जियान कहता है कि आन्यू मुझे माफ करना मैं हिलिंग स्किल्स को सीखने में सक्षब नहीं पर क्या तुम शूर हो कि तुम हम सभी को हेंडल कर लोगे हान्यू कहता है कि तुम चिंता मत करो मैंने आउचेन के साथ एक कॉंटेट किया है जिससे मेरी इनेड एबिलीटी मन असी पॉइंट तक बढ़ गया था जियान इससे चौंग जाता है और कहता है कि इनेड मन तभ मैं सन ओफ लाइट के रिकॉर्ड से मेल खाता है जियांग आउचेन के पेरों में गिर जाता है और कहता है कि मैं भी लाइट एलिमेंट की प्रेक्टिस करता हूँ इसलिए तुम मुझे भी अपने पेरों में जगा दे दो लिंच सोचता है कि मैं हमेशा से जाता था कि है जिसे सभी वापस से चोग जाते हैं लिंच इलाते हैं कि एसा कैसे हो सकता है लीडर और डिप्टी लीडर दोनों जन्म से मोश्टर है जिससे ऐसा लगता है कि हम सभी बाकी के टीम मेंबर की पावर इनसे बहुत कम है और हम सभी एक ही कश्टी पर सवार है वहां कहती है क जैसे जैसे मेरी तागत बढ़ती है वैसे वैसे जाइन्ड इस्पीट गोड़ ब्लड लाइन और शिल्डी की शक्ती भी बढ़ती जाएगी तो लिन चेनिंग के पास जाकर कहता है कि तुम मेरा साथ नहीं चोड़ोगी हम दोनों के पार एक जैसी है तुम इनके जितनी श्ट की जीनियस के रूप में पेचाना है और मैं बोड़ी ओफ के साथ पेदा हुई थी सभी से वापस से चोग जाते हैं कि उसके बास बोड़ी ओफ के उसे हाओ चेन भी सोचा है कि मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि चेनिंग के पास अरा जगता का शरी रोगा इसका मदलब यह है कि वो मूल रूप से इस पी टेंबल की उत्राधिकारी है पिता जी ने मुझे बताया था कि बोड़ी ओफ के ओस होने वाले इंसान गारंटी से नोवे लेवल तक कर्टिवेशन कर सकते हैं साथ यह समन करके इंटर डायमेशन मोस्टर को भी बुला सकते हैं एसी व्यक लेवल बेरियर को ब्रेक करके आगे बढ़ सकती हूं और अब अपने पार को एक्ट्रेट करती है और उन सभी के सामने ही वह लेवल फाइपर पहुंच गई थी लेन इसे चौंक जाता है चेनिंग कहती है कि मुझे खुद भी इसकी उमीद नहीं थी पर अब तुम समझ हान है लेन अब काफी परहशान हुआ सोचता है कि मेरे ग्रूप के सभी लोग मौश्टर है और मैं अकेला ही सबसे कमजोर हूं वही हमें होली सीटी का सिन दिखाया जाता है जहां चारों तरफ यह ख़वर फेल जाती है क्या ओचेन ने तोनों सेल को बुला कर डीमन अंटि पास ने इस बार डीमन के खिलाब जो जीत हासिल की उसका क्रेडिट हाओ चेन को दिया जा सकता है तुमने वास्तों में एक एक इस्टा ओर्डिनरी स्टुडेंट का पालन पोशन किया है यह वा कहते हैं क्या चेन के लिए सवर्ग की उचायों को चुना उसकी किसमत में लि इसका फ्यूचर होगी वह सभी कल वापस से होली सीटी लोट आएंगे और तुम आज ही जा रहे हो क्या तुम वाकिया आउचेन को नहीं देखना चाहते यह वा कहते हैं कि मेरे पास और भी बहुत से इंपोर्टेंट टास्क है मुझे अभी बहुत से लोगों को सिकाना है तब यहां ड्रेगन रेजिटेंस लीजन का फर्स्ट बटालियन जियांग हुआ जाता है जो अपनी पिछली लड़ाई में सिव अकेला जिन्दा लोट कर आया था वाउचेन का वही दोस्त था जिसके साथ हाउचेन बच्पन में ट्रेनिंग करता था हान क्यों उसे कहते है कि तुम हजारों लोगों में से सिव एक जिन्दा बचे हो इसलिए अलाइंस के रूल के मताबिक हम तुमें फाइनेंसियल असिस्टेंस देंगे यानि अब तुमें फ्यूचर में पेसों की कोई चिंदा नहीं रहेगी तुम अपने होम टाउन वापस लोट कर शांती से रह सकते हो जियांगू कहता है कि मैं आपकी उदारता का आबारी हूँ पर मैं ठीक होने के बाद वापस डेगन रिजिस्टिंग पास पर लोटना चाहता हूँ ता है कि मैं डीमन को खत्म कर सकूँ यह हुआ कहते है कि क्या तुम मुझे वापस लड़ाई में लोटने का कोई का साइट बनूंगा इसलिए मैं भी एक दिन उसकी बराबरी करके उसके साथ डीमन से लड़ना चाहता हूँ यह वा देखते हैं कि बहुत बहादूर है और सीखने के ब्रति जुनुनी है मुझे इसमें आउचेन के जैसा ही सास नजरा रहा है और रोहां क्यून से कहते हैं कि लड़ाई वाके काफी अच्छी है मैं इसे ट्रेंड करना चाहूंगा और जियांगू के पास आकर कहते हैं कि क्या तुम मेरे स्टुडेंट बनने के लिए त्यार हो जियांगू इससे खुश होता है पर और ने कहता है कि मैं आपको निराज भी कर सकता हूं क्योंकि मेरा इ लेकर रेजिस्टिंग पास की तरफ जा रहा हूं इसलिए तुम्हें भी मेरे साथ चलना चाहिए जियांगू इससे खुश होता है और उन्हें थेंस कहता है हान क्यों इससे कहते है कि बटालियन का फ्यूचर अब तुमारे हातों में हैं मुझे उम्मीद है कि तुम हमें न से टारा न से का लिँडर आंस के पास आंसे के साथ के फित्सक्राइब से पर खत्मों जाता الا ऑप को वीडियो पसंद आया हूं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चेनल को सब्कैब जरूर कर लेना मिलते से नियुक्त वी तृटMA झालो जो जो में तेक्स रोगी